Hello dear student, education with Poonam ma'am channel में आपका स्वागत है। मैं पूनम और हम डिस्कस कर रहे थे प्राचीन काल का भारत। प्राचीन काल के लास्ट जो लेक्चर था हमारा, उसके अंदर जो पाषाणकालीन जो स्थल थे उनके बारे में हमने देखा। आज इस लेक्चर के अंदर हम जो हड़प्पा सभ्यता है उसके बारे में देखेंगे। तो हड़प्पा सभ्यता के अंदर भौगोलिक विस्तार क्या था, सिंधुकालीन समाज क्या था, उसके बारे में आज इस लेक्चर के अंदर देखेंगे। तो ये लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, आप एंड तक इसको वॉच कीजिए। आपका यूपीएससी का एग्ज़ाम, पीसीएस का एग्ज़ाम या फिर कोई भी वनडे एग्ज़ाम जो आपका रहता है उसके लिए ये इतिहास का क्लास है वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें हमने डिटेल से है वो डिस्कस किया है। एक एक स्लाइड में सभी जो चीज़ें हैं वो नोट करके लिखिए, जिससे आपको कोई रीड करने में भी प्रॉब्लम नहीं हो। तो आप इसको अच्छे से देखिए, जिससे आपका कोई भी क्वेश्चन है वो एग्जाम के अंदर नहीं छूटे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हड़प्पा सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता है उसको सिंधु घाटी सभ्यता है उसके नाम से भी जाना जाता है, और इस ये एक नगरीय जो सभ्यता है, नगरीय संस्कृति की सभ्यता है। तो देखते हैं कि सिंधु सभ्यता का नाम लेते ही स्मृति पटल पर एक ऐसी नगरीय साक्षर संस्कृति की तस्वीर उभरती है जो तीसरी तथा दूसरी शताब्दी के प्रारंभ में सिंधु और उसकी सहायक नदियों के पास पड़ोस में विकसित हुई थी। तो जो हड़प्पा सभ्यता है उसको सिंधु सभ्यता के नाम से जाना जाता है। ये एक नगरीय साक्षर संस्कृति है और ये सिंधु जो नदी है, सिंधु और उसकी जो सहायक नदियां हैं वहाँ इसका जो काल है वो देखने को मिलता है, वहाँ पे ये विकसित हुई है। इसके प्रथम ज्ञात नगर, जो इस हड़प्पा सभ्यता और सिंधु घाटी सभ्यता का जो प्रथम ज्ञात ज्ञात नगर है वो हड़प्पा ही है। उसी की वजह से हम इसको हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। तो इसके प्रथम ज्ञात नगर हड़प्पा जो कि सिंधु नदी की सहायिका रावी नदी के सूखे तल के किनारे पर है। तो जो हड़प्पा नगर है वो रावी नदी के तट पर स्थित है और ये जो सिंधु नदी की एक सहायक नदी है जो रावी नदी है ये। और मोहनजोदड़ो है जो सिंधु घाटी सभ्यता का एक अन्य स्थल है, मोहनजोदड़ो ये सिंधु घाटी की पड़ोस में ही है। तो देखते हैं कि इसके प्रथम ज्ञात नगर जो हड़प्पा जो सिंधु नदी की सहायक रावी नदी के सूखे तट के किनारे पर है और मोहनजोदड़ो जो सिंधु नदी के पड़ोस में है, उसकी जो प्रवाह की दिशा में 570 किलोमीटर पर अवस्थित है। फिर भी भौगोलिक दृष्टि से इस सभ्यता को, जिसे हड़प्पा भी कहते हैं और जो इसका प्रथम ज्ञात स्थल था, में सिंधु क्षेत्र से अधिक इससे शामिल थे। यह पूर्व और दक्षिण पूर्व में नदीय निम्न भूमियां, उत्तर में उच्च भूमि वाले क्षेत्रों और सिंधु प्रणाली के दक्षिण पश्चिम में और दक्षिण पूर्व के तटीय कटिबंध तक फैला था।
तो इसका जो विस्तार है वो दक्षिण पूर्व से लेकर उत्तर और जो पश्चिम है, दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पूर्व, इस, इसकी यहाँ की जो तट है वहाँ पूरे में ये देखने को मिलता है। और इसको हड़प्पा सभ्यता इसी लिए कहा जाता है क्योंकि ये जिस जगह पर इसकी खुदाई हुई है वो हड़प्पा जगह है और इसीलिए इसको जो प्रथम स्थल है उसका नाम हड़प्पा रखा गया और इसीलिए इसको हड़प्पा सभ्यता है वो कह दिया गया है। देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता ताम्र पाषाणिक है। तो जो सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता है वो ताम्र पाषाणिक है और इस संस्कृति का नाम हड़प्पा संस्कृति इसलिए पड़ा क्योंकि इस संस्कृति का सबसे पहले पता चला 1921 में हड़प्पा स्थल पर चला था और इसे सिंधु घाटी की सभ्यता भी कहते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता है, इसको हड़प्पा सभ्यता इसलिए कहा जाता है क्योंकि हड़प्पा जगह पर ही सबसे पहले इसकी खुदाई हुई, ये स्थल हड़प्पा है वो देखने को मिला और इसकी जो खुदाई है वो 1921 के अंदर की गई और इसे सिंधु घाटी की सभ्यता भी कहते हैं। चार्ल्स मेनसन ने 1826 में हड़प्पा टीले का सर्वप्रथम उल्लेख किया तथा इसके रहस्योद्घाटन 1856 में कराची और लाहौर के बीच पटरी बिछाने के दौरान हुआ, जब विलियम ब्रंटन तथा जॉन ब्रंटन ने दो प्राचीन नगरों का पता लगाया। तो जो चार्ल्स मेंसन थे 1826 में जो हड़प्पा टीले है उसका बताया कि यहाँ पे कोई जो सभ्यता है वो हो सकती है। फिर लेकिन सबसे पहले इसकी खुदाई पता चला जब कराची और लाहौर के बीच में जब पटरी बिछाने का काम चल रहा था और वहाँ पे जो विलियम ब्रंटन और जॉन ब्रंटन थे, जो दो प्राचीन नगरों का उन्होंने पता लगाया 1856 के अंदर, जो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। सिंधु घाटी के किलुगुल मोहम्मद एवं मुंडीगाक अफगानिस्तान व बलूचिस्तान में तीन हजार ईस्वी पूर्व के मध्य में अनेक गांव बस गए, जहां सिंधु सभ्यता के आरंभिक काल का बीजारोपण हुआ। आरंभिक काल की प्रमुख संस्कृतियां, तो जो सिंधु घाटी है, सिंधु घाटी नदी के किनारे जितने भी जो क्षेत्र हैं वहाँ पे अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, यहाँ के ये जो मोहम्मद मुंडीगाक है, यहाँ के अनेक गांव ऐसे देखने को मिलते हैं जो सिंधु सभ्यता से जो आरंभिक काल है उससे संबंध है वो रखते हैं। तो वो कौन कौन सी संस्कृति है जो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंध रखती है उसको देखते हैं। तो जो कुली संस्कृति है ये पता चलता है कि ये उनसे कुछ है वो संबंध रखती है। तो कुली संस्कृति है, इसमें कौन से स्थल हैं? इनके मुख्य स्थल हैं मेही, रोजी व मजीरा दम्ब, ये कुली संस्कृति के अंदर आते हैं। नाल संस्कृति, इसका मुख्य स्थान दक्षिणी और बलूचिस्तान है। तो जो दक्षिण बलूचिस्तान है नाल संस्कृति का, यहाँ पे इनके जो जो साक्ष्य हैं वो पाए गए हैं। नेक्स्ट है जाब संस्कृति, इनके जो मुख्य स्थल है मुगल गुड़ई, राना गुड़ई, डाबरकोट, परियानो गुड़ई, यहाँ के मर्दभांड पर लाल व काले रंग के अलकरण मिले हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता के साथ साथ।
ये जो संस्कृति है ये देखने को मिली है और यहाँ ये इनके स्थल दिए गए हैं जहाँ से इनके जो साक्ष्य हैं वो देखने को मिले हैं। और जाब संस्कृति के अंदर जो अन्य संस्कृतियों के अंदर जो मर्द भांड मिले हैं वहाँ भी यहाँ यहाँ पर भी इनके जो साक्ष्य हैं वो देखने को मिले हैं, जहाँ पे जिन पे लाल व काले रंग का जो अलंकरण है वो मर्द भांडों पे किया गया है। अब देखते हैं केवटा संस्कृति, तो इनके जो मुख्य स्थल है वो दम, सादात व किलीगुल मोहम्मद है। ये केवटा संस्कृति के कुछ स्थल है जहाँ पे इनके जो साक्ष्य हैं वो पाए गए हैं। अब हड़प्पा सभ्यता का भौगोलिक विस्तार है वो देखते हैं। जो सिंधु सभ्यता की जो क्षेत्र आकृति है वो त्रिभुजाकार है और इसका जो क्षेत्रफल है वो बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर है। इसकी जो उत्तरी सीमा है जो जम्मू के अंदर मांडा में स्थित है, दक्षिणी में नर्मदा के मुहाने भगतराव, पूर्व में आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश और पश्चिम सीमा बलूचिस्तान के मकरान सुतकांगी डोर तक स्थित है। तो ये जो इसका भौगोलिक विस्तार है ये उत्तर पूर्व पश्चिम चारों दिशाओं में फैला हुआ है। जो जम्मू से लेके जम्मू का जो मांडा है वहाँ से उत्तरी सीमा में जो सिंधु सभ्यता इसका विस्तार देखने को मिलता है। दक्षिण के अंदर नर्मदा के जो मुहाना है भगतराव वहाँ पे देखने को मिलता है। पूर्व के अंदर आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश वहाँ पे जो सिंधु सभ्यता है उसकी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। और पश्चिम सीमा में बलूचिस्तान की जो मकरान सुतकांगी डोर है वहाँ तक जो इसका जो भौगोलिक विस्तार है वो देखने को मिलता है। उत्तर से दक्षिण तक 1100 किलोमीटर और पूर्व से पश्चिम तक 1600 किलोमीटर तक है ये विस्तृत है। तो जब उत्तर से जम्मू कश्मीर से लेके जम्मू कश्मीर मांडा से लेके दक्षिणी नर्मदा के मुहाने बख्ताराव यहाँ से इनका जो 1100 किलोमीटर है इसका विस्तृत रूप है वो देखने को मिलता है। और पूर्व से जो आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश है वहाँ से बलूचिस्तान और मकरान यहाँ से 1600 किलोमीटर इसका भौगोलिक विस्तार है वो देखने को मिलता है। तो बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर के अंदर सिंधु सभ्यता है उसका क्षेत्रफल देखने को मिलता है। इस सभ्यता के जो अवशेष हैं वो कहाँ कहाँ मिले हैं? तो दक्षिणी अफगानिस्तान, केवटा घाटी, मध्य तथा दक्षिण बलूचिस्तान, पंजाब, बहावलपुर तथा सिंधु क्षेत्र में भी इसकी जो सभ्यता के अवशेष हैं वो देखने को मिलते हैं। अब इसका कालक्रम है वो क्या है? तो ऐसी संभावना लगती है कि हड़प्पा का जो विस्तार है वो क्षेत्र के सभी भागों में सभ्यता के प्रस्फुटन की प्रक्रिया के साथ साथ ही जो ये हड़प्पा का जो विस्तार है वो देखने को मिला है कि जैसे जैसे सभ्यता का विकास हुआ है वैसे वैसे ही इसका जो विस्तार है वो देखने को मिला है। ईसा के 2600 वर्ष पूर्व तक यह सभ्यता विद्यमान थी। तो ईसा ईसा पूर्व छब्बीस सौ वर्ष पूर्व तक ये सभ्यता विद्यमान थी, क्योंकि उस समय मेसोपोटामिया से इसके स्पष्ट संबंध थे। तो जो मेसोपोटामिया सभ्यता है उससे भी जो हड़प्पा सभ्यता या सिंधु सभ्यता है सिंधु सभ्यता है इसके संबंध है वो देखने को मिलते हैं। इससे स्पष्ट है कि ये छह सौ छब्बीस सौ वर्ष पूर्व इस सभ्यता का विस्तार हुआ था। इसकी संभावना बढ़ इसकी संभावना बढ़ती प्रतीत होती है कि यह पहले सिंध की निम्न भूमि, चोलिस्तान और संभवतः कच्छ क्षेत्र जो एक नदी द्वारा चोलिस्तान के क्षेत्र से जुड़ा हुआ था, में परिपक्व हुई। हड़प्पा, कालीबंगा, बनवाली के नगर कुछ बाद में अस्तित्व में आए। तो जो क्षेत्र कच्छ क्षेत्र और जो सिंध के सिंध के निम्न भूमि यहाँ की जो क्षेत्र है उनका विकास पहले हुआ और कालीबंगा और बनावली है इनका जो विकास है वो बाद में, ये नगर है ये बाद में हुए और जो इनका अंत भी है वो भिन्न भिन्न समय हुआ है। तो इनका जो विकास का क्रम है वो भी थोड़ा समय अंतर के समय अंतराल के साथ हुआ और इनका जो इनका अंत भी है उनके अंदर भी कुछ डिफरेंस है वो पाया जाता है। मोहनजोदड़ो नगर का पतन ईसा के 2200 वर्ष पूर्व में आरंभ हुआ। तो जो मोहनजोदड़ो है उसका जो पतन है वो 2200 वर्ष पूर्व के आरंभ में देखने को मिलता है और 2100 वर्ष पूर्व तक यह नगर नष्ट हो गया। तो 2200 वर्ष में इसका जो पूर्व में इसका मोहनजोदड़ो का जो पतन है वो प्रारंभ हुआ और 2100 वर्ष पूर्व तक यह नगर नष्ट हो गया। फिर भी सभ्यता दूसरे क्षेत्रों में ईसा के लगभग 2000 वर्ष पूर्व के बाद कुछ स्थलों पर ईसा के 1800 वर्ष पूर्व तक कायम रही। तो इसके जो साथ वाले जो नगर थे उनका जो दूसरे जो क्षेत्र थे जो 2000 वर्ष पूर्व के बाद तक और कुछ स्थल 1800 वर्ष पूर्व तक इनको देखने को है, ये जो सभ्यता है और इनके नगर है वो देखने को मिलते हैं। अब देखते हैं कि सिंधु कालीन समाज के साथ तो सिंधु समाज में कृषक, शिल्पकार, मजदूर वर्ग आदि सामान्य जन थे तथा पुरोहित था, अधिकारी, व्यापारी व चिकित्सक आदि यहाँ पे विशिष्ट जन थे। सबसे प्रभावशाली जो वर्ग यहाँ पे था वो व्यापारियों का था और इनका जो समाज था ये मातृ प्रधान था। हड़प्पा नगरों के दुर्ग के बाहर मिले जो सार्वजनिक अन्नागार के पास मिले निम्न स्तरीय आवासों से प्रतीत होता है कि इनके अंदर जो दास या बंधुआ मजदूर रहा करते होंगे। तो यहाँ पे अन्नागार हैं वो सार्वजनिक अन्नागार मिले हैं और यहाँ जो निम्न स्तरीय आवास मिले हैं जिनसे पता चलता है कि यहाँ पे जो दास या बंधुआ या मजदूर रहा करते होंगे। कालीबंगा और लोथल में ऐसे आवास हैं वो नहीं पाए गए हैं। सिंध तथा पंजाब के लोग गेहूं और जौ, राजस्थान के लोग जौ, गुजरात एवं रंगपुर के जो लोग हैं वो चावल और बाजरा खाते थे। पासों जैसे उपकरण तथा उपकरण तथा चेस की गोटियाँ नुमा आकृति भी यहाँ से मिली है। तो यहाँ पे पासों जैसे उपकरण हैं वो भी जो सिंधुकालीन समाज है उसमें देखने को मिला है।
और गोटेनुमा आकृति है वो देखने को मिली है। तो डियर स्टूडेंट, ये था हमारा आज का लेक्चर जिसके अंदर हमने हड़प्पा के जो स्थल है, उसकी संस्कृति है, उसका जो समाज है उनके बारे में देखा और किस प्रकार इसका जो विकास हुआ है उसके बारे में इस लेक्चर के अंदर हमने देखा। तो आपको ये लेक्चर कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम जो हड़प्पाकालीन स्थल हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। THANK YOU.